हेलो दोस्तों, जब कोई व्यक्ति कुछ अचीव कर लेता है, कुछ प्राप्त कर लेता है, कुछ सीख लेता है, तो वह अपने औरों को बताने के लिए और लोगों को उसे बताने के लिए कोशिश करता है कि उसने कैसे वह अचीव किया है। तो सेम वही मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि जब मैं क्लास एट नाइन टेंथ में था, जब मैं स्कूल में था, तो मुझे Maths में आउट ऑफ आउट मार्क्स कैसे आते थे, क्या वह टिप्स थी जिसको मैं फॉलो करता था, जिसकी वजह से मुझे Maths में हमेशा आउट ऑफ आउट मार्क्स आते थे। सेवेंथ क्लास तक तो मुझे याद नहीं है, लेकिन एट्थ क्लास में जैसे मैं गया तो मुझे पता हो गया कि एट्थ क्लास से लेके टेंथ तक जितने भी मेरे एग्ज़ाम्स हुए थे Maths के, उसमें सारे के सारे एग्ज़ाम में फुल टू फुल मार्क्स आते थे, आउट ऑफ आउट मार्क्स आते थे। इतना मुझे याद है। क्यों? क्योंकि मुझे उस सब्जेक्ट का ही क्यों याद है, because वो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है और वही मैं पढ़ा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahesh Prajapati में। आज आपको खुद का अनुभव बताने वाला हूं कि कैसे Maths में आउट ऑफ आउट मार्क्स हासिल करते हैं। अगर जो बातों को मैं बताने वाला हूं, अगर आपने इसको फॉलो कर लिया तो मैं गारंटी लेता हूं आप Maths के मास्टर बन जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टिप्स नंबर वन और टिप्स नंबर आखिरी एक ही टिप्स है, ओनली प्रैक्टिस। बस एक ही चीज़ मैंने किया, प्रैक्टिस। क्योंकि मुझे कुछ नहीं आता था जब मैं स्कूल में गया तो मुझे क्या आता, जो भी हमारे टीचर थे वो पढ़ाते थे, जो भी वह रिवाइज कराते थे वह वही होमवर्क देते थे। वह एक तरह होमवर्क मिल गया, होमवर्क में आके हम उसको होमवर्क करते थे। एज वहाँ पे स्कूल में उन्होंने सिखाया, होमवर्क किया, उसके बाद वही चीज़ें हम ट्यूशन में फिर से दोबारा करते थे। कितनी बार रिवीजन हो गया? दो बार रिवीजन हो। एक बार हमने पढ़ा, दो बार उसका रिवीजन किया, तो ये टोटल दो बार रिवीजन हो गया। उसी तरह वीकली टेस्ट होते थे, तो टेस्ट की तैयारी के लिए भी हम क्या करते थे, रिवीजन। आजकल मैं देखा हूँ बच्चों को अगर क्लास में या स्कूल में या कहीं भी टेस्ट वगैरह होता है ना, तो उसके लिए कोई तैयारी नहीं करते हैं। तो ये ऐसा नहीं करना। अगर आप रियल में Maths के मास्टर, रियल Maths के टॉपर बनना चाहते हैं तो इन बातों को जरूर ध्यान दीजिए। जिस बात को बता रहा हूँ, ओनली वन बात, एक ही बात है, ओनली रिवीजन, रिवाइज, दोहराना और कुछ नहीं। बस एक ही मैंने काम किया, बार बार रिवीजन, बार बार रिवीजन, बार बार रिवीजन, बार बार रिवीजन, रिवीजन ही करता गया, रिवीजन करता गया, जिसका नतीजा आज है कि उसके बाद जितने भी एग्जाम, जितने भी Maths के एग्जाम हुए हैं, मेरा आउट ऑफ आउट मार्क्स आया है। इसलिए मैं Maths मेरा फेवरेट बन गया। क्यों? क्योंकि उसमें अच्छे से मुझे समझ में आने लगा। तो मैं यही बार बार आपको कहता हूँ कि जब भी आप Maths की पढ़ाई करें या जो भी Maths आपको पढ़ाया जाता है उसको बार बार रिवाइज़ करें, क्योंकि जब बार बार आप रिवाइज़ करते हैं तो आपको उसके बेसिक कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाते हैं। क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें नहीं पता होता है, लेकिन जब हम धीरे धीरे करने लगते हैं तो ऑटोमेटिक हम उसको गहराई तक समझ जाते हैं, उसकी बेसिक चीज़ों को भी हम समझ जाते हैं। तो यही मैं बार बार कहता हूँ कि जब भी आप Maths करिए, जब भी आप Maths का रिवीजन करिए तो अच्छे से करिए और रिवीजन हंड्रेड परसेंट दिलो दिमाग से करिए। गारंटी लेता हूँ आप Maths के टॉपर बन जाएंगे। यह मेरा खुद का अनुभव है और इसी अनुभव को कई बच्चों ने फॉलो किया, जिसकी वजह से वह भी आज Math में अच्छे से अच्छा मार्क्स लाए हैं। तो आप लोग भी ला सकते हैं। मेरा बस केवल एक ही टिप्स है, ओनली रिवाइज, ओनली रिवीजन, और कुछ भी नहीं। रिवीजन करिए, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिए, क्योंकि हर चीज़ के लिए ओनली रिवीजन ज़रूरी है। ओके, तो यही टिप्स थी और इस टिप्स को आप लोग फॉलो करिएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों में स-, ज़रूर शेयर करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you.